हेलो स्टूडेंट्स, तो हम हमारे पार्ट पाँच में अब आगे बढ़ेंगे। फर्स्ट लेक्चर में हमने वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों पड़ी तत्वों को वो देखा, उसकी परिभाषा देखी। सेकंड में हमने देखा था डॉबेराइनर का त्रिक सिद्धांत। अब हम देखेंगे न्यूलैंड्स का अष्टक सिद्धांत। ये सब प्रथम प्रयास करने वाले थे, उन वैज्ञानिकों के नाम है और उनकी शोध है, ठीक है। तो सन 1866 में अंग्रेज वैज्ञानिक जॉन न्यूलैंड्स ने ज्ञात तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में व्यवस्थित किया। कितने तत्व उस टाइम के जो भी तत्व ज्ञात थे उत, उत, उतने को उसने क्या किया, परमाणु द्रव्यमान के अकॉर्डिंग उनको आरोही क्रम में व्यवस्थित किया। उन्होंने सबसे कम परमाणु द्रव्यमान वाले तत्व हाइड्रोजन से आरंभ किया। सबसे लोएस्ट मॉलिक्यूलर वेट हाइड्रोजन का, ये सब तो आपको पता ही है। तो उन्होंने कहाँ से स्टार्ट किया, हाइड्रोजन से। क्यों? क्योंकि उनको क्या करना था, मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग चढ़ते क्रम में उसको व्यवस्थित करना था। तथा छप्पनवे तत्व थोरियम पर इसे समाप्त किया। उन्होंने पाया कि प्रत्येक आठवें तत्व का गुणधर्म पहले तत्व के गुणधर्म के समान है। क्या पाया उन्होंने कि जो पहला तत्व है उसका गुणधर्म किससे मिलता है, आठवें तत्व से। उन्होंने इसकी तुलना संगीत के अष्टक से की, इसलिए उन्होंने इसे अष्टक का सिद्धांत कहा। तो बच्चों को समझ में आया कि इसे अष्टक का सिद्धांत क्यों कहा जाता है? क्योंकि उन्होंने क्या क्या कहा कि जो पहला एलिमेंट है उसके गुण किससे मिलते हैं, नेक्स्ट के एट्थ नंबर के एलिमेंट से, इसलिए क्या कहा इसे अष्टक का सिद्धांत। तो आगे क्यों हम बढ़ेंगे अब। न्यूलैंड्स के अष्टक में लिथियम एवं सोडियम धातु के गुण समान है। सोडियम लिथियम के बाद आठवां तत्व है। इसी तरह बेरिलियम एवं मैग्नीशियम में भी अधिक समानता है। इस सिद्धांत की कमियां क्या क्या थी बच्चों? तो देखो, यह नियम केवल कैल्शियम धातु पे लागू, मतलब जो हल्के तत्व होते थे उन्हीं पे लागू हो सकता था, बाकियों पे नहीं। नए तत्वों के गुण इस सारणी से मेल ही नहीं खाते थे। अब क्या हुआ, टोटल हमने, मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट लेक्चर में कि टोटल कितने तत्व अब तक खोज हो गई है, 118। लेकिन जैसे जैसे नए तत्वों की खोज होती गई तो वो इस कैटेगरी में बैठते ही नहीं गए कि पहला जो तत्व है वो आठवें से मैच होता हो उसके गुणधर्म। इसलिए इसका दूसरी कमी क्या है कि नए तत्वों के गुण इस सारणी से मेल नहीं खाते थे। थर्ड वन है कि सारणी में तत्वों को समंजित करने के लिए न केवल दो तत्वों को एक साथ रख दिया गया, बल्कि असमान तत्वों जिनके गुणों में भी कोई समानता नहीं थी उन्हें भी एक स्थान में रख दिया गया। सबसे पहले ही बच्चों हमारा क्वेश्चन था कि तत्वों का वर्गीकरण करने की आवश्यकता हमको क्यों पड़ी, क्योंकि हमें क्या करना था, उनके गुणधर्म जानने थे। गुणधर्म जान के हम क्या करते हैं, उसका उपयोग हम कहाँ पे और किस तरीके से कर सकते हैं, उसकी लाभ मर्यादा हानि क्या होती है वो हम पता लगा सकते थे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, कि जिनके गुणधर्म नहीं मिलते तो उनको भी न्यूलैंड्स ने क्या किया, एक ही स्थान में रख दिया, इसलिए स्वीकार नहीं किया गया। तो मैंने आपको पहले बताया था कि इसमें क्या किया था उन्होंने, संगीत के अष्टक से इसकी तुलना किससे की थी इन तत्वों की, संगीत के अष्टक से की थी, इसलिए इससे अष्टक का सिद्धांत कहते हैं, जैसे कि सा रे गा मा प धा नी सा। आप देख सकते हो कि एक दो तीन चार पाँच छह सात, ये फर्स्ट नंबर का है सा और ये एट्थ नंबर का है, तो जो फर्स्ट है वही रिपीट हो रहा है एट्थ नंबर से। तो उन्होंने भी ये सोचा कि जो फर्स्ट एलिमेंट है उसके जो गुणधर्म है वो किससे मिलते हैं, अगले आठवें नंबर के तत्व से। तो यहाँ पे बच्चों मैंने लिखा है कि तत्व और ये परमाणु भार शॉर्ट में लिखा हुआ है, तत्व परमाणु भार, तत्व और परमाणु भार। तो देखो ये मैंने लिखा हुआ है सारे तत्वों के नाम, ये नीचे उनके मॉलिक्यूलर वेट है, आप देख सकते हो कि उनको चढ़ते क्रम में लिखा गया है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे मॉलिक्यूलर वेट आगे आगे बढ़ता जाएगा। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे का हम टॉपिक देखेंगे। तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि हमने क्या देखा आज के लेक्चर में, ओनली न्यूलैंड्स का अष्टक का सिद्धांत, ठीक है। इसके अंदर कि उन्होंने क्या क्या सोचा, क्या क्या किया, लेकिन वो क्यों फिट नहीं हुआ, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, जो नए तत्व आगे आ रहे थे वो इस सेट सारणी में बैठ नहीं पा रहे थे, मतलब वो सेट नहीं हो पा रहे थे कि आठवां जो तत्व है वो पहले से मैच ही नहीं हो रहा था, इसलिए इसे एक्सेप्ट नहीं किया गया। और इसकी कमियां हैं और इसकी सिद्धांत है, ये आपको बच्चों सबको लर्न करना है। Okay, thank you.